तेरे हाथों की शम्मों की हसरत में हम, तेरे हाथों की शम्मों की हसरत में हम नीम तारीक राहों में मारे गए। JoBicharGayeEP02। व्यूअर्स, जितनी खूबसूरत ये एपिसोड थी उतनी ही एंगेजिंग कि पूरी एपिसोड में कई जगह लगा कि दिल धड़कना बंद हो गया है। लगता था कि किसी बम धमाके से पहले की कवरेज दिखाई जा रही है और बम है कि किसी भी वक्त ब्लास्ट हो जाएगा। एपिसोड के आगाज़ में ही कुछ स्टूडेंट्स अपनी जान की खातिर भागते हुए दिखाई देते हैं और ऐसे लगता है कि उन्हें हरासा करने के लिए हर तरफ घंटियां बजाई जा रही हैं। अपनी जान बचाने के लिए वो उसी बाइस प्रोफेसर के पास पनाह लेने पहुंच जाते हैं जो कि मुक्ति बाहिनी का एजेंट है और फसादात को हवा देने वालों में पेश पेश है। वो ये समझते हैं कि वो टीचर है और हमें बचा लेगा, लेकिन उन्हें उसके कमरे में कदम रखते ही भरपूर तरीके से अंदाज़ा हो जाता है कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है। फिर हम देखते हैं कि सोनिया उन स्टूडेंट्स का केस लेकर आर्मी के पास उनकी बैरिक्स में जाती है। यहाँ कोई भी उसे कोई एक्शन नहीं लेता और ना ही उसे गाइडेंस मिलती है, जैसा कि सिचुएशन ख़राब है। और सोनिया एक्सपेक्ट करती है कि फ़ौरन ही यूनिवर्सिटी पर आर्मी अपनी रेड करेगी और उन लोगों को पकड़ लेगी जो फसादात कर रहे हैं। वो कहती है कि आपको नहीं पता वहाँ क्या हो रहा है, वो स्टूडेंट्स के साथ शिकारा खेल रहे हैं और आपको नहीं पता शिकारा क्या गेम है। उसमें स्टूडेंट्स को मुर्गा बना दिया जाता है और हरासा किया जाता है, उनके नामों की पर्चियां डाल दी जाती हैं और फिर उनको मारा जाता है। आप नहीं समझ रहे कि सिचुएशन कितनी टेंस है और वो वक्त दूर नहीं जब सड़कों पर पकड़ पकड़ कर वेस्ट पाकिस्तान के लोगों को मारा जाएगा। यहाँ पर फौज के हाथ भी बंधे हुए दिखाई देते हैं कि वो एक ख़ास हद से ज़्यादा एक्शन नहीं ले सकते। वो कहते हैं कि अगर दुश्मन होते तो हम मार ही देते, अब अपनों के खिलाफ कैसे उठ खड़े हों। यहाँ मामला बहुत ही सेंसिटिव था। अगर आर्मी ऑपरेशन कंडक्ट कर देती यूनिवर्सिटी में जाकर या किसी भी जगह पर, तो वेस्ट पाकिस्तान तो और ही ज़्यादा बदनाम हो जाता कि जुल्म सितम कर रहे हैं। ऐसे में तो पूरा सबूत ही हाथ में आ जाता कि वेस्ट पाकिस्तान वाले जुल्म कर रहे हैं मजलूम स्टूडेंट्स पर, और उन स्टूडेंट्स ने तो कुछ किया ही नहीं। प्रोपोगंडा इतना हाई लेवल का हो चुका था कि सच और झूठ के दरमियान तमीज़ करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो चुका था।
सोनिया को कैप्टन फ़ारूक जो पूरी गुफ्तगू सुन रहे होते हैं, वो यकीन दिलाते हैं कि पूरी मदद की जाएगी। वो अपने ओन पर यूनिवर्सिटी जाते हैं वार्डन से मिलने के लिए और वहाँ पर देखते हैं कि कुछ स्टूडेंट्स को ज़बरदस्ती शराब पिलाई जा रही होती है, यानी कि इंतहाई गंदा माहौल है जो उनकी नज़र से गुजरता है। इतने में वार्डन साहिब पीछे से आ जाते हैं और कैप्टन फ़ारूक, जिन्होंने अपना नाम गयासुद्दीन बताया होता है, इस बात से बेखबर कि ये शख्स मुक्ति बाहिनी का कारिंदा है, अच्छे से सब कुछ जानता है, उनके बैकग्राउंड से भी वाकिफ़ है और पल पल की खबरें आर्मी बैरक से उस तक पहुंच रही हैं। जब कैप्टन फ़ारूक लापता स्टूडेंट्स के बारे में उस वार्डन से पूछते हैं तो वो कहता है कि आप शायद गलत जगह पर आ गए हैं, मैं आपको कैंट का रास्ता दिखाता हूँ। कैप्टन फ़ारूक पर जहाँ ये इंकशाफ होता है कि ये शख्स फ़ौज के बारे में सब जानता है और जानता है कि उनका ताल्लुक भी फ़ौज से है और उन लापता स्टूडेंट्स को captain Farooq as an army investigation करने आए हैं। कैप्टन फ़ारूक वहाँ से जान की अमान पाते हुए फ़ौरन से वापस आ जाते हैं। वेस्ट पाकिस्तान के लापता स्टूडेंट्स का मामला बहुत ही गंभीर हो जाता है और सोनिया इसको लेकर बहुत ही सीरियस है। वो वेस्ट पाकिस्तान के स्टूडेंट्स को गैदर करना शुरू हो चुकी है। ये खबर वहाज यानी रूमी तक पहुंचाई जाती है और उसको पता चलता है कि सोनिया आर्मी बैरिक्स तक भी गई थी। ये सब वही बाईस किस्म का प्रोफेसर आग लगाते हुए रूमी को बताता है और साथ ही ये बताता है कि इलेक्शन बेशक हमारे हक में आ भी गए, लेकिन तुम देखना कि वेस्ट पाकिस्तान वाले कभी भी हमें हुकूमत नहीं बनाने देंगे और मुजीब उनकी बातें मान लेगा। यानी एक तरह से वो अपने ही लीडर मुजीबुर रहमान के ख़िलाफ़ ही खड़े हो रहे हैं और साथ ही स्टूडेंट्स को भी खड़ा कर रहे हैं। उन लोगों की फसादी ज़हनियत अयां हो जाती है कि वो किसी भी सूरत में bangladesh को स्टेबल होते नहीं देख सकते। फिर वो बहुत ही इश्तियाल में घर में आता है और अपनी चची को कहता है कि आप सोनिया को कंट्रोल कर लें, क्योंकि मैं वेस्ट पाकिस्तान की हामी होती जा रही है और आग हमारे घर तक पहुंच जाएगी और मैं रोक नहीं पाऊंगा। उसकी चची इस बात को उस वक्त तो सीरियस नहीं लेती और उसको डांट देती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनको भी समझ आ जाएगा कि उनकी बेटी आग से खेल रही है। उनके घर न्यू ईयर पार्टी होती है जिसमें कैप्टन फ़ारूक को भी बुलाया जाता है और वो सोनिया के भाई के साथ टेनिस खेलते हुए भी नज़र आते हैं। ये सब कुछ रोमी की नज़र में आ चुका है और रोमी बहुत ही दुरुस्त लहजे में कैप्टन फ़ारूक से बात करता है।
कहता है कि आप मिलिट्री रूल्स से निजात चाह रहे हैं और हम आपसे निजात चाहते हैं। वो पार्टी के वक्त घर में मौजूद नहीं था, वरना ज़रूर वो किसी सख्त किस्म का रिएक्शन तो शो करता। यहाँ मोहब्बत की कहानी जन्म ले रही है। कैप्टन फारूक और सोनिया के सीन बहुत ही खूबसूरत थे और उनकी आपस में केमिस्ट्री भी। एक जगह पर जब वो आपस में गुफ्तगू करते नज़र आते हैं, जहाँ रूमी उनको देख लेता है और सख्त तैश में आता है। रूमी की मोहब्बत सोनिया के लिए बहुत ही वाज़ेह है, जबकि सोनिया उसको कोल्ड रिस्पॉन्ड करती है। drama धीरे धीरे मेगा ब्लास्ट की तरफ बढ़ रहा है। लावा किसी भी वक्त फटने के लिए तैयार है और अपने साथ सब कुछ बहा ले जाएगा। यहाँ पर बहुत ही नाइसली इलेक्शन कवरेज की गई। इंडिया और पाकिस्तान और बंगाल मीडिया ने जिस तरह इलेक्शन को कवर किया, वो बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया गया कि सेम इलेक्शन अपने अंदाज में कैसे डिफरेंट एरियाज से पोर्ट्रे किया गया। इंडिया ने किस तरह आग को बढ़ावा देकर, बढ़ा चढ़ाकर, मसाले लगाकर ख़बरें बयान की। एंड पर हम देखते हैं कि वहाज यूनिवर्सिटी में तकरीर कर रहा होता है कि कॉन्स्टिलेशन फार्मूला जो पाकिस्तान पेश कर रहा है, मुजीबुर रहमान इस मुज़ाकरात करने के लिए पाकिस्तान जा रहे हैं, इन्हें हम कभी भी ऐसा नहीं करने देंगे। यहाँ पर पता चलता है कि लीडर्स के हाथ बंधे हुए होते हैं, उनको जितनी भी हाई लेवल की जीत मिल जाए वो इंडिपेंडेंट डिसीजन कभी भी नहीं ले सकते। डिसीजंस उन्हीं के होते हैं जो उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं और इन्फ्लुएंस उन्हीं का होता है जो उनको इस मुकाम तक लेकर आए हैं। रूमी कहता है कि अगर ये कंसोलेशन टॉक के लिए वेस्ट पाकिस्तान गए तो हम इनका साथ नहीं देंगे। पता चलता है कि कितने हाई लेवल की पॉलिटिक्स हो रही है और कुछ लोग तो पहले से ही डिसाइड किए बैठे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए bangladesh तो बन के रहेगा। नेक्स्ट एपिसोड प्रोमो में हम देखते हैं कि फसादात मज़ीद बढ़ चुके हैं और हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं। वेस्ट पाकिस्तान वालों का कत्ले आम होना नेक्स्ट एपिसोड में स्टार्ट हो जाएगा। आगे ये भी दिखाया गया है कि बहुत से इलाकों में फ़ौज की हालत भी पतली है और वो अपनी जानों के ख़तरे में डाले बैठे हैं और बहुत मुश्किल से सरवाइव कर रहे हैं। हमें भी आपकी तरह नेक्स्ट एपिसोड का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा।
कैप्टन फारूक के गिर्द घेरा बहुत ही तंग हो चुका है। रूमी कैप्टन फारूक के पीछे पड़ चुका है सोनिया की वजह से। मुक्ति बाहिनी का मोहरा प्रोफेसर जो हॉस्टल का वार्डन भी है, वो भी पिन पॉइंट कर चुका है कैप्टन फारूक को कि वो इंटेलिजेंस के लिए काम कर रहा है। यूनिट का मेजर जो कि बंगाली भी है और रा का एजेंट भी है, वो भी मिल गया है इन सब के साथ। तो ये तीन लोग मिलकर कैप्टन फारूक के पीछे पड़ गए हैं। रूमी ने एंड पर बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिंग की जो कि सुपर्ब थी। उस सीन को मैंने रिपीट करके तीन दफ़ा देखा। लगता था कि वो एक्टिंग तो कर ही नहीं रहा, बिल्कुल रियल लग रहा था। रूमी का ये सीन एक तरह से वहाज की पूरे साल की परफॉर्मेंस को एक तरफ रखा जाए तो ये सीन एक तरफ उस पर भारी है। अगर एक सीन की वजह पर best actor of the year दिया जा सकता है अवार्ड, तो रूमी को इस सीन पर मिलना ज़रूर बनता है। खुशियों के पल बहुत ही कम रह गए हैं और लार्ज स्केल रिवॉल्ट स्टार्ट होने वाली है। मिलकर देखते हैं एपिसोड थ्री। अब तक के लिए बस इतना ही। करते रहें हमारी वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब करना तो भूलिए ही ना।